हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से Testpaperlive Paramedical Classes के इस यूट्यूब चैनल में। और आपके सामने हम हाजिर हैं वापस से कुछ न्यू धमाकेदार एमसीक्यू क्वेश्चंस को लेके, एमसीक्यू सेशन को लेके। ये जो अपनी एमसीक्यू सेशन की जो सीरीज चल रही है, तो इसमें एक और जो अपनी क्लास है वो ऐड हो गई है आज। तो जल्दी से सब लोग कनेक्ट हो जाइए, करते हैं स्टार्ट क्लास को। क्वेश्चंस जो हैं वो बहुत अच्छे हैं आज के और बहुत ही लेवल के जो क्वेश्चंस हैं वो आप लोगों के लिए हैं। जल्दी से क्लास को शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, बढ़े आगे, जिससे कि जो भी मेरे साथ कनेक्ट हो चुके हैं। Subhadra good evening, Radhe Radhe, Ashish Manjhi good evening, good evening. और टेस्ट का जैसे कि आप लोगों को पहले भी इन्फॉर्म किया था मैंने, लास्ट जब क्लासेज हुई थी अपनी तो बताया था कि जो नेक्स्ट संडे है यानी कि चार तारीख को जो संडे आने वाला है आपका, उसको वापस से आपका एग्ज़ाम है। तो अच्छे से आपको प्रिपरेशन करनी है और बढ़िया तरीके से पूरे जोर शोर से है ना, पूरे दमखम से आपको अपना जो एग्ज़ाम है वो देना है, ताकि कोई भी जो कमी है वो रहे ना और अच्छे से अच्छा जो स्कोर है वो आपको इसके अंदर गेन करना है। ठीक है, कुछ जो चेंजेस हैं वो किए गए हैं इस बार कि जैसे कि आपने देखा था कि अभी तक के जो टेस्ट सीरीज हुए थे वहाँ पे अपन 80 क्वेश्चंस को कवर कर रहे थे। ठीक है, इस बार जो क्वेश्चंस हैं वो थोड़े से कम है, आ, मतलब 50 के समथिंग जो क्वेश्चंस हैं उनको अपन यहाँ पे कवर करेंगे। ठीक है, तो अब तो क्वेश्चंस भी कम रख दिए। और अगर सिलेबस की मैं बात बताऊँ तो सिलेबस में भी आपका जो मतलब इजी सा ही है इस बार, थोड़ा सा ज़्यादा टफ जो है, क्योंकि एक बार टफ हो गया तो एक बार थोड़ा इजी रखेंगे, फिर टफ रखेंगे, फिर इजी रखेंगे, है ना। तो इससे क्या है कि जो एक तालमेल जो है वो बना रहेगा। ठीक है, good evening, good evening Amrit, status king, Mahesh, Rakesh. ठीक है, तो पेपर की तैयारी आप लोग कर रहे होंगे, उम्मीद है मुझे बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। तो <clears throat> टेस्ट के बारे में बता देते हैं कि कब से कब तक है। तो सुबह दस बजे से लेके शाम को दस बजे तक आप कभी भी अपना जो एग्ज़ाम है वो जब भी आप फ्री रहें, है ना, क्योंकि संडे कहने का ही फ्री होता है बस कि, है ना, कि संडा फ्री है और आज हमें कुछ काम नहीं है। बट एक्चुअल में होता ऐसा है कि संडे कोई पूरे जहां मीनान के जो काम होते हैं दुनिया भर के वो ही आ जाते हैं ना। संडे तो मतलब ऐसे निकलता है एकदम यूँ चुटकियों में, पता भी नहीं चलता कि संडे चला गया, है ना। तो जब जैसे भी आपको टाइम हो, थोड़ा सा टाइम आपको निकालना है, ऑलमोस्ट वन आवर, है ना। तो अपना जो पेपर है वो आपको सॉल्व करना है अच्छे तरीके से। पेपर तो है टफ नहीं है, इजी पेपर है, तो आराम से आप करना, अच्छा रैंक जो है वो आपको गेन करना है। क्वेश्चंस रेडियोग्राफी में से भी कवर हैं और थोड़े से डार्क रूम से भी हैं, थोड़ा सा स्पेशल से है मैटर, तो इजीली आप कवर कर पाएंगे ना, कुछ ज़्यादा ऐसी वाली बात नहीं है, थोड़ा सा रिसेंट से है, है ना। चले तो करें स्टार्ट क्लास को, बढ़े आगे, क्लास को शेयर कर दीजिए और एक बार फटाफट से लाइक कर दीजिए।
चलो भाई फटाफट से लाइक कर दो, स्टार्ट करते हैं। चलिए देखो आज का फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। आज का first question, what is the limitation to use of exposure. ठीक है, एक्सपोजर क्या है? रेडिएशन यूनिट है। एक्सपोजर क्या है? Radiation unit. इस रेडिएशन यूनिट के बारे में ये आपसे बात कर रहा है कि इसकी लिमिटेशन यानी कि इसकी क्या क्या कमियां हैं। अगर आप एक्सपोजर यूज़ कर रहे हो, एक्सपोजर अगर डेटा आप इस पे निकाल रहे हो तो यहाँ पे कौन कौन सी जो कमी है वो आपको देखने को मिलती है इसके अंदर। तो फर्स्ट है आपके पास क्या कि used only up to three mega electron volt energy for free air ionization chamber. ठीक है, यानी कि तीन मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट तक की जो एनर्जी है ये उसको मेजर कर सकता है। उसके बाद है कि यूज्ड ओनली फॉर एयर, कि इसको हम सिर्फ एयर के अंदर ही यूज़ कर पाते हैं। नेक्स्ट है आपके पास कि ये सिर्फ गामा रेज और आपकी जो एक्सरेज है उन्हीं के लिए यूज़ होता है, या फिर आप कह दें कि जो सारी जो है ये सारी इसकी क्या है, कमियां हैं। बहुत अच्छा आंसर आप लोगों ने दिया, बहुत बढ़िया। ठीक है, डी। ठीक है, एक्सपोजर की हम बात कर रहे हैं। ठीक है, यह है आपका रेडिएशन यूनिट और ये है आपका मतलब रेडिएशन सोर्स है ये, और ये आपका मान लो पेशेंट है या ऑब्जेक्ट हम कह दें। ठीक है, तो यहाँ पे ये वाला जो रेडिएशन आ रहा है ना, यहाँ जो रेडिएशन आ रहा है और यहाँ पे इस जगह पे यानी कि इस एयर के अंदर जो आयोनाइजेशन हो रहा है वहाँ पे जो भी गैस है, सॉरी वो जो भी रेडिएशन है उसको हम मेजर करते हैं किसमें, आपके एक्सपोजर की टर्म में। ठीक है, किसके टर्म में मेजर करते हैं, एक्सपोजर की टर्म में। ठीक है, तो ये जो सारी है ये इसकी खामियां हैं कि इसको सिर्फ आप एयर के अंदर ही, ठीक है, ओनली एयर के अंदर ही आपको यूज़ कर सकते हो, यहाँ पे आप इसको यूज़ नहीं कर सकते। एक्सरे उस गामा रेज के लिए ही ये यूज़ होगा। और तीसरा कि ये सिर्फ तीन मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट तक की जो एनर्जी है सिर्फ उसी को मेजर कर सकता है, बाकी की एनर्जी को मेजर नहीं कर सकता। ठीक है, और हाँ गुड न्यूज़ आप लोगों के लिए, उन्नीस बीस का जो टाइम टेबल है वो आ चुका है और वैकेंसी में ऐड होगा या नहीं होगा ये डिपेंड करता है वैकेंसी पे और उनके एग्ज़ाम पे। ठीक है, कि उनके जो एग्ज़ाम है वो कब हो रहे हैं, तो देखते हैं एग्ज़ाम का क्या रहता है। अभी तो शायद एग्ज़ाम शायद जल्दी कंडक्ट हो जाए क्योंकि फॉर्म में भी उन्होंने ज़्यादा टाइम नहीं दिया है, तो अब जो है वो कंपटीशन ऐड हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। अगर ऐड हो गया तो कंपटीशन बहुत ख़तरनाक होगा। और मेरिट का तो अब मुझे तो नहीं लगता कि मेरिट का होगा, आप लोगों को पता भी है कि मेरिट तो नहीं हो सकता है क्योंकि अब जो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है वो भी अब बहुत हो गया है। तो टेंशन मत लो, इस तरीके की जो चीज़ें हैं वो आती रहती हैं, तो आप अपनी प्रिपरेशन रखो, अपनी जो स्टडी है उसको कंटिन्यू रखो, है ना।
नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट है आपके पास which of the following is not a type of radiation detector. ठीक है, पूछा है कि इनमें से कौन सा एक टाइप नहीं है जो रेडिएशन को डिटेक्ट करता हो। फर्स्ट है आपके पास यहाँ पे आपका जीएम काउंटर, उसके बाद आ जाता है आपके पास यहाँ पे प्रोपोर्शनल काउंटर, उसके बाद आ जाता है आपके पास यहाँ पे फ्लेम एमिशन डिटेक्टर, और फिर है आपके पास यहाँ पे डी नन। बताइए, बहुत अच्छा, सी फ्लेम एमिशन डिटेक्टर। ठीक है, जीएम काउंटर की हम बात कर लें, जीएम काउंटर सबके सब लोगों ने पढ़ा ही होगा ऑलमोस्ट कि रेडिएशन सर्वे में हम यूज़ ले रहे हैं, रेडिएशन सर्वे में हम इसका काम कर रहे हैं, यूज़ ले रहे हैं, उपयोग में ले रहे हैं। ठीक है, लेकिन ध्यान में रखना कि जो आपका प्रोपोर्शनल काउंटर होता है, ठीक है, जो प्रोपोर्शनल काउंटर होता है ये भी रेडिएशन के लिए ही यूज़ करते हैं, जैसे कि जो हाई एनर्जी फोटॉन्स होते हैं, या फिर जैसे कि हम कह दें कि गामा जो रेज है, ठीक है, हाई एनर्जी फोटोन, या फिर आप बोल दो कि आपका जो गामा रेडिएशन है, गामा रेज है, तो इन सब के मेजरमेंट के लिए जो प्रोपोर्शनल काउंटर है उसका भी हम क्या करते हैं, यूज़ करते हैं। ठीक है, जो फ्लेम एमिशन डिटेक्टर है इसका यूज़ हम यहाँ पे रेडिएशन के डिटेक्ट मतलब डिटेक्ट करने के लिए इसका यूज़ मतलब एक यही है जिसका यूज़ आप नहीं करेंगे। नेक्स्ट आगे बढ़ो, नेक्स्ट पूछ रहा है इसमें क्या कि which of the following act as quenching gas. ठीक है, क्वेंचिंग गैस आपसे पूछा है, लेकिन ये जो क्वेंचिंग गैस है ये पूछा है किसके अंदर, आपके जीएम काउंटर के अंदर। ठीक है, जीएम काउंटर के अंदर पूछा है कि जीएम काउंटर में जो क्वेंचिंग गैस है वो कौन सी है, बताइए। अल्कोहल जो है वो यहाँ पे एज ए क्वेंचिंग काम कर रहा है, या फिर आप बोलते हैं कि जो ऑर्गन गैस है वो है, क्रिप्टॉन है, या फिर आप बोलते हो यहाँ पे कि जो हाइड्रोजन है वो यहाँ पे एज ए क्वेंचिंग गैस के जैसे काम कर रहा है। ठीक है, जीएम काउंटर का पूछ रहा है, ध्यान से याद रखना भाई। देखो आर्गन गैस तो इसके अंदर रहती रहती है, ठीक है, सबको पता है कि आर्गन गैस जो है, ऑर्गन गैस जो है वो इसके अंदर फिल्ड है। ठीक है, तो जो ऑर्गन गैस है ना ये होती है आपकी आयोनाइजिंग गैस, ठीक है, या फिर आप इसको डिटेक्टिंग गैस भी कह सकते हो। ठीक है, इसके अलावा इसके अंदर एक अल्कोहल वेपर, ठीक है, इसमें गैस पूछ लिया, अल्कोहल वेपर होता तो ज्यादा अच्छे से क्वेश्चन होता ये। ठीक है, अल्कोहल वेपर और एक रहता है इसके अंदर आपका यहाँ पे ब्रोमाइन। ठीक है, तो ये जो दोनों गैस होती हैं ये जिम्मेदार होती हैं किसके लिए, क्वेंचिंग के लिए। ठीक है, और जो आपकी ऑर्गन गैस होती है ये यहाँ पे जिम्मेदार होती है किसके लिए, आपके आयोनाइजेशन के लिए, या फिर हम इसको आयोनाइजेशन गैस भी बोल सकते हैं, या फिर आप इसको यहाँ पे डिटेक्टिंग गैस जो है इसका नाम भी यहाँ पे दे सकते हैं। ठीक है, तो क्वेंचिंग गैस पूछा है यहाँ पे, तो क्वेंचिंग गैस के जैसे आपके जीएम काउंटर में आपका अल्कोहल वेपर और आपका जो ब्रोमाइन गैस है ये दोनों वर्क करते हैं। ठीक है, अब ब्रोमाइन तो इसके अंदर अपन को दे ही नहीं रखा है, तो आपके पास यहाँ पे अल्कोहल ही बच जाता है, तो अल्कोहल वेपर।
चलिए नेक्स्ट बढ़ो आगे। <clears throat> देखो क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा है लेकिन इजी है, अच्छे से पढ़ना। क्या है कि which of the following cells have a low resistance to radiation. Question को ध्यान से देखना, लिखा है लो रेसिस्टेंस, ठीक है, low resistance to radiation. First है आपके पास लिम्फोसाइट, स्पर्मेटोगोनिया, एरिथ्रोब्लास्ट या फिर इंटेस्टाइन क्रिप्ट सेल। उसके बाद है आपके पास megakaryocyte, embryo, pancreatic cell, intestinal crypt cells, lymphocyte, spermatogonia और फिर है आपके पास हिपैटिक सेल्स और नेफ्रॉन्स, ठीक है, ये ध्यान से पढ़ना इसको, नेफ्रॉन्स। और उसके बाद मेगाकैरियो, न्यूरॉन्स, कार्डियक सेल्स या फिर इंटेस्टाइनल क्रिप्ट सेल्स। बताइए क्या होगा आपके हिसाब से आंसर? लो रेसिस्टेंस सेल्स पूछा है, लो रेसिस्टेंस। बिल्कुल क्लास को शेयर करते रहिए, लाइक करते रहिए। Low resistance cells, sorry radiation. अब लो रेसिस्टेंस पूछा है तो इसका मतलब अगर आप इसका अपोजिट लेके चलो, लो रेसिस्टेंस है तो इसका मतलब ये क्या कहना चाह रहा है, ये आपसे इनडायरेक्टली वे के अंदर पूछना चाह रहा है क्या, हाईली सेंसिटिव। क्या पूछना चाह रहा है, हाईली सेंसिटिव पूछना चाह रहा है आपसे ये, है ना। लो रेसिस्टेंस अगर इसने लिख दिया, अगर इसने हाई रेसिस्टेंस लिखा होता तब तो कोई इशू नहीं था ना, आप इजीली यहाँ पे आंसर कर पाते, लेकिन इसने क्या लिखा, क्वेश्चन को घुमा दिया और पूछ लिया यहाँ पे क्या, लो रेसिस्टेंस। लो रेसिस्टेंस का जस्ट अपोजिट क्या हो गया आपका यहाँ पे, हाईली सेंसिटिव, ठीक है। तो अब हाईली सेंसिटिव क्या होता है यहाँ पे, लिम्फोसाइट्स की हम बात कर लें तो लिम्फोसाइट भी क्या होती है, हाईली सेंसिटिव है रेडिएशन के लिए, डिवीजन हो रहा है इनके अंदर भी कंटिन्यू। स्पर्मेटोगोनिया की बात कर लें तो स्पर्मेटोगोनिया भी हाईली सेंसिटिव है, कंटिन्यूस डिवीजन है। इरिथ्रोब्लास्ट की आप बात कर लो, यहाँ पे आरबीसीज की आपकी बात कर लो तो ये भी हाईली सेंसिटिव है। और उसके बाद आती है क्या आपकी इंटेस्टाइनल क्रिप्ट सेल्स, ठीक है। इंटेस्टाइनल जो क्रिप्ट सेल्स हैं ये भी इनके अंदर जो डिवीजन है ये भी यहाँ पे भी प्रोलिफरेटिव डिवीजन होता है इनके अंदर भी, या फिर आप बोल दो कि रैपिडली डिवीजन है इसके अंदर भी। कैसा डिवीजन है, रैपिडली डिवीजन है इनके अंदर भी, ये भी बहुत ज्यादा जल्दी क्या होती रहती है, डिवाइड होती रहती है, इनके अंदर भी क्या हो जाता होता रहता है, डिवीजन होता रहता है, ठीक है। और जब फाइनली डिवीजन एक स्टेज पे पहुंच जाता है तो उसके बाद में यहाँ पे बन जाती है क्या आपकी इंटेस्टाइनल एपिथेलियल सेल्स। क्या बनती है आपकी इंटेस्टाइनल एपिथेलियल सेल्स, है ना। अगर इंटेस्टाइनल एपिथेलियल सेल्स होती यहाँ पे तो आप इजीली उसको समझ लेते, ठीक है, लेकिन हम ये कह सकते हैं कि ये इसके पहले की फॉर्म है, ठीक है। चलो तो आंसर क्या हो जाएगा आपके पास में यहाँ पे, ए लिम्फोसाइट, स्पर्मेटोगोनिया, और उसके बाद है क्या आपका यहाँ पे इरिथ्रोब्लास्ट और इंटेस्टाइनल क्रिप्ट सेल्स, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट देखना बहुत अच्छा क्वेश्चन है। लिखा हुआ है क्या कि इन द कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम, ठीक है, आपके सीवीएस की बात कर रहा है और पूछा है कि which is more affected by the radiation, ठीक है, कि इसमें रेडिएशन से सबसे ज्यादा कौन अफेक्ट होगा। फर्स्ट है आपके पास कि कैपिलरीज जो हैं वो अफेक्ट होंगी, उसके बाद आप बोलो कि आर्टरीज अफेक्ट होंगी, फिर हम कहते हैं कि वेन्स अफेक्ट होंगी, और फिर आप बोलते हैं यहाँ पे कि जो आपकी कार्डियक मसल्स हैं वो अफेक्ट होंगी, ठीक है। ध्यान में रखना सीवीएस यानी कि आपके सर्कुलेशन की बात कर रहा है और सर्कुलेशन में पूछा है कि सबसे ज्यादा कौन अफेक्ट होगा, कैपिलरी, आर्टरी, वेन्स, या फिर आप ये कह दो यहाँ पे आपकी कार्डियक मसल्स। बताओ कौन होगा यहाँ पे सबसे ज्यादा अफेक्ट होने वाला रेडिएशन से? दीजिए भाई जल्दी से आंसर दीजिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। आंसर आ रहे हैं कार्डियक मसल्स, अभिज्ञान दे रहे हैं आंसर ए, महेश बाबू भी ए आंसर दे रहे हैं, ब्रोकन हार्ट डी आंसर दे रहे हैं, और कोई भाई? ओके देखो बहुत अच्छा, जो लोग यहाँ पे ए आंसर कर रहे हैं, जो कैपिलरीज आंसर कर रहे हैं, वो बहुत करेक्ट आंसर कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। देखो कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम की बात हो रही है, आपकी सीवीएस की बात हो रही है, ठीक है। अगर इन सब की हम बात करें, आर्टरी वेन्स इनकी बात करें, तो आपको पता होगा कि इनके अंदर क्या होती है, तीन लेयर्स होती हैं, ठीक है। कितनी लेयर्स होती हैं भाई यहाँ पे आपकी तीन लेयर्स होती हैं। बताएगा कौन कौन सी लेयर है? जैसे कि आपकी हो गई इंटिमा, मीडिया, और उसके बाद आ जाती है आपकी एडवेंचिया, ठीक है। लेकिन ध्यान में रखना कि जो कैपिलरी है, ठीक है, जो कैपिलरीज होती हैं इनके अंदर सिर्फ एक ही लेयर होती है, कौन सी? इंटिमा, ठीक है। इसके अंदर आपकी मीडिया और जो एडवेंशिया है ये क्या होती है, एब्सेंट होती है। क्या होती है? एब्सेंट होती है। तो इसलिए जो आपकी कैपिलरीज हैं वो रेडिएशन के लिए सबसे ज्यादा क्या होती है, सेंसिटिव होती है, जो रेडिएशन से सबसे ज़्यादा अफेक्ट होती है, हम ये कह सकते हैं। सेंसिटिव तो नहीं बोलेंगे बट हम ये कह सकते हैं कि रेडिएशन से सबसे ज़्यादा अफेक्ट होने वाली अगर ब्लड वेसल्स आपसे पूछ ले तो आपको आंसर करना है यहाँ पे क्या, कैपिलरीज। ठीक है, रीजन पूछे कि क्यों ऐसा क्यों है तो आपको बताना है कि आर्टरीज वेन्स जो है इन सबके अंदर थ्री थ्री जो लेयर्स हैं वो प्रेजेंट है, लेकिन कैपिलरी के अंदर ऐसा नहीं होता है। कैपिलरी जो है उसके अंदर सिर्फ एक ही लेयर प्रेजेंट होती है, बाकी जो दो लेयर हैं वो क्या होती है, एब्सेंट होती है, इसलिए ये सबसे जल्दी क्या हो जाती है, रेडिएशन से अफेक्ट हो जाती है। ठीक है, चलो आगे बढ़े। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट है why are the fast dividing cells. ठीक है, अभी तक सिर्फ हमने ये जाना कि जो फास्ट डिवाइडिंग सेल्स हैं वो रेडिएशन के लिए सेंसिटिव हैं, सेंसिटिव हैं, सेंसिटिव है। ठीक है, अभी तक सिर्फ हमने ये पढ़ा, कभी हमने रीजन को जानने की कोशिश नहीं करी कि रीजन क्या है इसके पीछे, है ना, कारण क्या है कि ऐसा होता क्यों है, तो उसी को हम देखेंगे आज। देखो क्या है कि why are the fast dividing cells more easily targeted. ठीक है, कि जो फास्ट डिवाइडिंग सेल्स होती है वो इजीली रेडिएशन से क्या हो जाती है, टारगेट हो जाती है। ठीक है, बताइए क्यों। फर्स्ट है आपके पास कि due to the high protein and carbohydrates content of the cells, कि सेल्स के अंदर प्रोटीन ज़्यादा होता है, कार्बोहाइड्रेट्स ज़्यादा होते हैं, इसलिए ये टारगेट हो जाती है इजीली। या फिर आप बोलो कि इनकी जो एनर्जी है वो ज़्यादा होती है इसलिए, या फिर आप बोलो कि due to the low energy, energy कम होती है, <clears throat> या फिर आप बोलो कि हाई ऑक्सीजन कंटेंट, कि इनके अंदर जो ऑक्सीजन है उसकी जो प्रेजेंस है वो क्या होती है, ज़्यादा होती है, इसीलिए ये क्या हो जाती है, इजीली रेडिएशन से टारगेट हो जाती है। बताइए। नहीं नहीं अंकिता, ध्यान से देखो क्वेश्चन को, मुझे पता है तुम इजीली आंसर कर पाओगी, एक बार ध्यान से पढ़ो क्वेश्चन को। ऑक्सीजन की बात कर रहे हैं अपन तो ऑक्सीजन तो सभी में है, है ना, ऐसा थोड़ी है कि जो ज़्यादा डिवाइड हो रही है उनके अंदर ऑक्सीजन ज़्यादा है, ऐसा नहीं है। थोड़ा सा दिमाग लगाओ बस, थोड़ा सा, इजीली है। अभिज्ञान भारत ए, ओके, और कोई? सी, लो एनर्जी, चलो कोई बात नहीं, पहुंचे, थोड़ा पास पहुंच गए हो। देखो समझो इस चीज को, पूछ रहा है आपसे क्या why are the fast dividing cells. ठीक है, फास्ट डिवाइडिंग सेल्स है, ठीक है, तो जाहिर सी बात है कि जो सेल्स ज्यादा रैपिडली डिवाइड हो रही है तो जाहिर सी बात है कि उनकी जो एनर्जी है, अरे कार्बोहाइड्रेट्स प्रोटीन तो सभी के अंदर होते हैं, सभी में बराबर ही होता है, ऐसा कुछ नहीं है कि उनमें ज़्यादा है या उसमें कम है। ठीक है, यहाँ पे जो सारा फंडा है ना वो घूम फिर के आता है आपकी एनर्जी के ऊपर।
किसके ऊपर आता है? आपकी एनर्जी के ऊपर, ठीक है, कि फास्ट डिवाइडिंग जो सेल्स होती हैं उनके अंदर जो रेडिएशन सॉरी जो एनर्जी का अमाउंट है, ठीक है, एनर्जी जो है उनकी कैसी है, ज़्यादा है। कैसी है एनर्जी? ज़्यादा है, ठीक है, ज़्यादा एनर्जी है, इसीलिए वो उनके अंदर क्या हो रहा है, फास्ट डिवाइडेशन हो रहा है। क्या हो रहा है? फास्ट डिवाइडेशन हो रहा है। अगर उनकी एनर्जी ज़्यादा नहीं हो तो उनके अंदर जो डिवाइडेशन है वो नहीं होगा, ठीक है। और आपको पता है कि जो रेडिएशन है, रेडिएशन जो है वो भी क्या है, एक टाइप की एनर्जी का टाइप है। ये भी क्या है, एक तरीके की एनर्जी का टाइप है। रेडिएशन क्या होती है, एक तरीके की एनर्जी है ना। रेडिएशन क्या है, एक तरीके की एनर्जी है, ठीक है। तो इसीलिए ये क्या करती हैं, ये सेल्स की रैपिडली डिवाइड हो रही हैं और एनर्जी को क्या करती रहती हैं, ये अब्जॉर्ब करेंगी। उस एनर्जी को भी ये क्या कर लेती हैं, अब्जॉर्ब कर लेती हैं, ठीक है। इनको नहीं पता कि ये क्या है और क्या नहीं है, इनको तो ये पता है कि ये क्या है, एक एनर्जी है जिसको हम क्या करेंगे, अब्जॉर्ब करेंगे बस, ठीक है। तो इसीलिए ये सेल्स इजीली क्या हो जाती है, टारगेट हो जाती है, किससे, आपके रेडिएशन से, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट है the machine used for radiotherapy is called as, ठीक है, कि जो मशीन आप रेडियोथेरेपी के लिए यूज कर रहे हैं उसे आप यहाँ पे क्या कहते हैं। फर्स्ट है आपके पास कि आप उसे कहते हैं थेरेपेटिक एक्सरे मशीन, या फिर आप बोलते हैं उसे लीनियर एक्सीलरेटर, या फिर आप उसे बोल दें रेडियो एक्टिव अल्ट्रासाउंड मशीन, या फिर आप ये कह दें कि हमें कुछ भी नहीं कहना, जो आपको कहना है वो कह लो, हम बिल्कुल चुप बैठने वाले हैं यहाँ पे। बताओ तो चुप बैठने वालों में से हो क्या आप, हैं? चुप बैठने वालों में कौन कौन है यहाँ पे, ये बताओ। चलो सब चुप बैठने वालों में से है, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा, ठीक है। इजी सा क्वेश्चन है, कोई ज़्यादा टफ नहीं है इसके अंदर, ठीक है। रेडियोथेरेपी के लिए जिस मशीन का हम यूज़ कर रहे हैं उसे हम क्या कह रहे हैं, लीनियर एक्सेलरेटर कह रहे हैं। वैसा नहीं है कि बस लीनियर एक्सेलरेटर जैसे कि शॉर्ट की अपन बात कर लें तो लीनियर भी अपन बोल देते हैं इसको, है ना। कोई ज़्यादा अच्छा क्वेश्चन नहीं था बट ठीक है, चलो कोई बात नहीं। ये देखो, अच्छा ये तो कोई नहीं। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट है आपके पास in enteroclysis which tube is used, ठीक है। एंटेरोक्लाइसिस की बात कर रहा है, यानी कि ये बात कर रहा है किसके बारे में, आपके स्मॉल बॉवल एनिमा के बारे में, ठीक है। स्मॉल बॉवल एनिमा के बारे में बात कर रहा है, तो बताना है आपको कि आप एंटेरोक्लाइसिस परफॉर्म कर रहे हो, स्मॉल बॉवल एनिमा परफॉर्म कर रहे हो, तो यहाँ पे आप कौन से टाइप की जो ट्यूब है आप उसका यूज़ करेंगे। फर्स्ट है आपके पास कि आप राइल्स ट्यूब का यूज़ करेंगे, या फिर हम कहते हैं कि हम नॉर्मली कैथेटर का यूज़ करेंगे, या फिर आप बोलते हैं कि यहाँ पे हम एक स्पेशल तरीके की जो ट्यूब है जिसे हम कहते हैं क्या, बिलबाओ डोटो ट्यूब, ठीक है, बिलबाओ डोटो ट्यूब का हम यूज़ करेंगे, या फिर आप बोलें कि इनमें से हम किसी भी चीज़ का यूज़ नहीं करने वाले, ठीक है। बहुत अच्छा आंसर है, आया हुआ है एग्जाम के अंदर, आ, ये शायद सिक्किम में ही आया हुआ है। अभी जो अपन ने पेपर सॉल्व करा है उससे पहले के साल का जो पेपर है उसके अंदर ये आया हुआ है, ठीक है। तो एंटेरोक्लाइसिस जो है इसके अंदर स्मॉल बाउल एनिमा अपन दूसरा नाम बोल रहे हैं इसका, है ना। तो इसके अंदर अपन क्या कहते हैं कि जो बिलबाओ डोटर ट्यूब है, ठीक है, बिलबाओ डोटर ट्यूब जो है इसका यूज करते हैं। और ध्यान में रखना कि जो बिलबाओ डोटर ट्यूब है इसको अपन एंटेरोक्लाइसिस ट्यूब भी बोल देते हैं, ठीक है। बुक्स के अंदर आपको ये बिलबाओ डोटर ट्यूब के नाम से भी मिल सकता है और एंटेरोक्लाइसिस ट्यूब के नाम से भी मिल सकता है, ठीक है। इसकी लेंथ की अगर आपसे बात कर ली जाए तो लेंथ आपको ध्यान में रखनी है कि अप्रोक्स वन फोर्टी, सॉरी वन फोर्टी नहीं वन फिफ्टी, ठीक है, वन फिफ्टी से और ऑलमोस्ट वन फाइव फाइव, ठीक है, इतनी जो है वो इसकी क्या होती है लेंथ, ठीक है, सेंटीमीटर में। और साइज की अपन बात कर लें तो साइज जो है वो अलग अलग आते हैं, जैसे कि आठ इंच आ रहा है, दस इंच है, बारह इंच है, तो जिस तरीके की नीड होती है, जिस तरीके का यूज़ होता है उसके अकॉर्डिंग परचेज परचेज कर लिया जाता है, यूज़ कर लिया जाता है, ठीक है। इसका इमेज देखते हैं अगर होगा तो, नहीं है, बहुत अच्छी बात है। चलो नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट है in which condition Ryle's tube is use, ठीक है। अब आपसे बात हो रही है किसके बारे में, राइल्स ट्यूब के बारे में पूछा है कि राइल्स ट्यूब आप कब यूज करेंगे। फर्स्ट है आपके पास कि आपका जो पेशेंट है, और हाँ एक चीज और ध्यान में रखना कि राइल्स ट्यूब जो है वो मतलब उसको अपन एंटी ट्यूब भी बोल देते हैं, एनडीजी ट्यूब भी, जो जनरली चिल्ड्रंस के अंदर फीडिंग के लिए अपन यूज करते हैं, ठीक है, जनरली फीडिंग के लिए यूज की जाती है बच्चों में, ठीक है। और जैसे कि आ, जो जैसे कि ट्रॉमेटिक पेशेंट्स हैं तो उनके अंदर भी फीडिंग के लिए अपन यूज करते हैं, है ना, ट्रॉमेटिक पेशेंट्स में। लेकिन अपन यहाँ पे बात कर रहे हैं किसके बारे में, अपने रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट के बारे में बात कर रहे हैं ना। तो रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट में बताना है कि आप राइल्स ट्यूब का यूज कहाँ कर रहे हैं। फर्स्ट है आपके पास कि अगर आपका जो पेशेंट है वो कैसा है, परफोरेटेड है, ठीक है। अंकिता मैंने अभी आपको बताया कि मैंने चाइल्ड के लिए अपन ठीक है यूज कर रहे हैं, फीडिंग के लिए अपन यूज कर रहे हैं, ट्रॉमेटिक पेशेंट में जनरली एंटी जो ट्यूब है इसका यूज है फीडिंग के लिए किया जाता है, ठीक है। लेकिन अपन देखो यहाँ पे बात कर रहे हैं आपके रेडियोलॉजी के लिए, ठीक है। और रेडियोलॉजी में अपन पूछ रहे हैं यहाँ पे कि आप परफोरेटेड जो पेशेंट है उसके लिए आप यूज करेंगे, या फिर आप कह देंगे चाइल्ड के लिए आप यूज करेंगे, अस्थमेटिक पेशेंट के लिए यूज करेंगे, या फिर आप कह दो कि जो हाइपर सेंसिटिव है कॉन्ट्रास्ट के लिए, ठीक है, हाइपर सेंसिटिव है किसी कोई पेशेंट कॉन्ट्रास्ट के लिए, तो वहां पे जो राइल्स ट्यूब है उसका यूज किया जाता है। बताओ।
अच्छा है क्वेश्चन। नहीं, अस्थमेटिक में नहीं, बिल्कुल नहीं, हाइपर सेंसिटिव भी नहीं होगा, और बाकी तो मैंने आपको बता ही दिया, तो इतना सोचने की ज़रूरत है ही नहीं इसके अंदर, है ना। राइल्स ट्यूब जनरली जो है जब अपन स्टडी कर रहे हैं बेरियम से रिलेटेड रेडियोलॉजी डिपार्टमेंट में, ठीक है, तो जनरली इस तरीके के जो पेशेंट्स होते हैं ना, जैसे कि जो परफोरेटेड पेशेंट्स हैं, या फिर अपन कह दें कि आज उनको जैसे कि इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शंस वाले जो पेशेंट्स हैं, ठीक है, तो उनमें जब अपन इसोफेगस का स्टडी कर रहे हैं या फिर जैसे कि स्टमक तक आपको सारी चीज़ें लेके जाना है, कॉन्ट्रास्ट लेके जाना है, तो उस कंडीशन के अंदर अपन क्या करते हैं, जो राइल्स ट्यूब है उसका यूज़ करते हैं, ठीक है। तो अच्छा क्वेश्चन है ये, आया हुआ क्वेश्चन है, ध्यान में रखना। परफोरेटेड पेशेंट आपको दे दे या फिर आपको दे दे वो इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन, ठीक है, इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन दे दे या परफोरेटेड दे दे, तो उस कंडीशन में दोनों ही आपको यहाँ पे परफोरेटेड हो तो ठीक है, तब तो कोई दिक्कत है ही नहीं, और परफोरेटेड नहीं दे रखा हो, इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन दे रखा हो, तो वहाँ पे उस हिसाब से आपको जो क्वेश्चन है वो आपको चूज करना है। चलो नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट है आपके पास प्रायर टू जीआईटी स्टडी, ठीक है, जीआईटी स्टडी आप करने वाले हैं तो आप जो कॉलोन है उसको शुड बी क्लीन बाय, बताइए कॉलोन को किससे आप क्लीन करेंगे। फर्स्ट है आपके पास कि आप क्या दोगे पेशेंट को, कैस्टर ऑयल दोगे, क्या दोगे, कैस्टर ऑयल। उसके बाद है आपके पास कि हम बस्कोपान का आप यूज़ करोगे, या फिर हम कह दें कि लिग्नोकेन का हम यूज़ करेंगे, या फिर आप बोल दो यहाँ पे कि परगेटिव जो है उनका हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। नहीं लेना, क्यों लेते हो या क्यों नहीं लेते हो? ओके, बहुत बढ़िया, ठीक है। जीआईटी की जब भी बात आ जाती है, ठीक है, चाहे हम नॉर्मल एक्सरेज कर रहे हो, केयूबी एक्सरे कर रहे हो, या फिर जैसे कोई स्पेशल इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, बेरियम से का कोई इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं ना, जीआईटी की जहाँ पे बात आ गई तो वहाँ पे हम स्पेशली जो आपके परगेटिव्स जो ड्रग्स हैं, ठीक है, जैसे कि लग्जाटिव वगैरह जो होते हैं, इन सब का हम यहाँ पे यूज़ करते हैं, ठीक है। कैस्टर ऑयल का हम बात करें तो कैस्टर ऑयल को जनरली यूज़ किया जाता है कहाँ पे, आपके एनिमा में, ठीक है, ऑयल एनिमा के अंदर, ठीक है, किसके लिए, जो फीसेज है उसको सॉफ्ट करने के लिए ना, फीकल मैटर को सॉफ्ट करने के लिए हम यूज करते हैं, ठीक है। बस्कोपान का हम यूज कर लें तो ये स्पाज्म के लिए, या फिर आप जैसे बोल दो कि आ, इस रिलैक्सेशन के लिए, स्पाज्म रिलैक्सेशन के लिए, मसल रिलैक्सेशन के लिए आप बोल सकते हो, या फिर आप जैसे कि एब्डोमिनल क्रैम्प्स है, ठीक है, तो उसके लिए भी आप बोल सकते हो। लिग्नोकेन का आप बात करें तो लिग्नोकेन हम यूज़ कर रहे हैं जनरली एक लोकल एनेस्थीसिया के जैसे हम इसके यूज़ करते हैं ना, एज ए लोकल एनेस्थीसिया क्या यूज़ कर रहे हैं आप यहाँ पे, लिग्नोकेन का यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, अब से पक्का, ठीक है। चलो जी आगे बढ़े।
नेक्स्ट देखो, बहुत अच्छा क्वेश्चन, देखो बताओ क्या है, लो मेल्टिंग पॉइंट, पॉइंट नहीं सॉरी एलॉय, ठीक है, low melting alloy is also known as, ठीक है, कि लो मेल्टिंग एलॉय यानी कि कोई एक ऐसा एलॉय है जिसका मेल्टिंग पॉइंट, किसका, जिसका मेल्टिंग पॉइंट क्या है, लो है, तो आप उस एलॉय को किस नाम से जानते हैं। फर्स्ट है आपके पास कि हम उसे कह देते हैं क्या, फैंटम कह देते हैं, या फिर हम उसे कह देते हैं क्या, बॉलस कह देते हैं, या फिर आप उसे लिपोविड्स मेटल कह सकते हैं, या फिर आप बोले कि हम उसे ऑल ऑफ दैम, जो हमारा मन करेगा वो हम कहेंगे, हमारी मर्जी। बताइए क्या कहेंगे आप, कोई एक ऐसा एलॉय जिसका मेल्टिंग पॉइंट कम है उसे आप किस नाम से जानते हैं? नहीं नहीं बिल्कुल नहीं, ध्यान से देखो क्वेश्चन को, फैंटम, बॉलस, लिपोविड्स मेटल, या फिर आप बोले इसे ऑल ऑफ देम। बताइए भाई जल्दी से बताइए, किसी ने नहीं पढ़ा इस क्वेश्चन को, कभी नहीं देखा किसी ने? किसी ने तो देखा होगा, इतनी देर में तो तुम गूगल से ही सर्च करके बता देते, है ना? बताओ। ओके, और कोई? देखो इसे हम कहते हैं क्या, लिपोविड्स मेटल, ठीक है। एक ऐसा एलॉय होता है जो उसका मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है, कम होता है, ठीक है। और मेल्टिंग पॉइंट कम होता है, कितना कम होता है ये आपसे पूछ लें तो ऑलमोस्ट सेवेंटी डिग्री सेंटीग्रेड के समथिंग, ठीक है, सेवेंटी डिग्री सेंटीग्रेड के समथिंग क्या होता है उसका मेल्टिंग पॉइंट होता है। और इस एलॉय को जाना जाता है किससे, आपके लिपोविड्स के नाम से। किस नाम से जाना है उसको, अपने लिपोविड्स के नाम से जाना है, ठीक है। अगर इसका कमर्शियल नेम आपसे पूछ लिया जाए, यानी कि ये तो कंटेंट हो गया, ठीक है, कमर्शियल नेम अगर आपसे पूछ लिया जाए तो कमर्शियल नेम भी आपको ध्यान रखना है। इसको अपन बोलते हैं सीरोबैंड, क्या बोलते हैं, सीरोबैंड, ठीक है। इसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत कम होता है। अगर एलॉय है यानी कि मिश्र धातु है तो जाहिर सी बात है इसके अंदर बहुत सारी जो चीज़ें हैं वो मिलके होंगी, तो इसमें ध्यान में रखना कि इसके अंदर फिफ्टी परसेंट, ठीक है, फिफ्टी परसेंट क्या होता है, बिस्मिथ होता है, ट्वेंटी फाइव परसेंट लेड होता है, टिन होता है इसके अंदर तेरह परसेंट, और जो कैडमियम है वो होता है इसके अंदर टेन परसेंट, ठीक है। अब दूसरी बात भी मैं आपको यहाँ पे बता देती हूँ कि कुछ कंफ्यूजन भी होगा इसमें। क्या है कि कुछ में ऐसे लिखा हुआ है कि ये सब तो डेटा सेम है, लेड और जो बिस्मिथ है इन दोनों का डेटा आपको सेम मिलेगा ना, फिफ्टी परसेंट बिस्मिथ और ट्वेंटी फाइव परसेंट लेड, ठीक है। उसमें टिन और जो आपका कैडमियम है ये कुछ के अंदर साढ़े बारह साढ़े बारह लिखा हुआ है, ठीक है, कितना, साढ़े बारह साढ़े बारह।
यानी कि साढ़े बारह परसेंट जो है वो टिन प्रेजेंट है इसके अंदर, और साढ़े बारह जो है वो प्रेजेंट है आपका कैडमियम, ठीक है। तो वैसे तो इतना डीपली कोई जाएगा नहीं, है ना, और अगर फिर भी चला जाए तो ऑप्शन देख लेना कि किस हिसाब से आपको ऑप्शन दे रखा है। और बाकी अगर मेरे हिसाब से जाओ तो मैं तो जो डेटा है वो इसी को सही मानती हूँ। बिस्मिथ लैड जो है ये टिन, इसमें ऑलमोस्ट थर्टीन, ये भी ऑलमोस्ट थर्टीन पॉइंट फाइव के समथिंग होता है, ठीक है, और जो कैडमियम है वो टेन परसेंट, ठीक है। चलो, और हाँ चलो एक चीज़ और, इसका यूज़ की बात, यूज़ बताएगा कोई इसका यूज़ कहाँ करते हैं अपन, यूजेस कहाँ है इसका? देखो इसका जो यूजेज है वो किया जाता है कहाँ पे, आपके रेडियोथेरेपी में। कहाँ पे? रेडियोथेरेपी में, ठीक है। रेडियोथेरेपी में जो शील्डिंग ब्लॉक्स बनाए जाते हैं, ठीक है, जो शील्डिंग ब्लॉक्स बनाए जाते हैं वहां पे इस मटेरियल का क्या किया जाता है, यूज किया जाता है, ठीक है। तो एक क्वेश्चन से तीन क्वेश्चन आपने यहाँ पे बना लिए, तीन क्वेश्चन आपने सीख लिए, तो ध्यान में रखना। अब आप मेरे को ये बता दो राजी राजी कि फैंटम और जो बोलस हैं ये क्या होता है, बताएगा कोई फैंटम और बोलस क्या होता है? फैंटम और बोलस बताओ। मैं चलती हूँ अगले क्वेश्चन की तरफ। देखो इजी सा क्वेश्चन बच्चों जैसा, क्या कि dental formula for deciduous teeth are, बताइए। डेंटल फॉर्मूला पूछा है यहाँ पे डिसीडियस टीथ का क्या है, इक्कीस तेईस इक्कीस तेईस, इक्कीस जीरो दो इक्कीस जीरो दो, या फिर आप बोल दो इक्कीस बीस इक्कीस बीस, या फिर इक्कीस बाईस इक्कीस चौबीस, बताइए क्या होगा फॉर्मूला डेंटल टीथ का, बताइए भाई। अटक गए। डेसिडियस टीथ, अच्छा सॉरी सॉरी, डेसिडियस टीथ को बोलते हैं आ, मतलब आ, एक तरीके से मतलब झड़ने वाले दांत, है ना, जो मतलब जो दांत टूट जाते हैं, झड़ने वाला, यानी कि आप कह सकते हो मिल्क टीथ। डेसिडियस का मतलब होता है झड़ना, टूटना। आप तो बता दोगे नहीं। देखो देखो डेसिडियस टीथ की हम बात कर रहे हैं, यानी कि जो झड़ने वाले दांत हैं, जो टूटने वाले दांत हैं, है ना, यानी कि मिल्क टीथ की हम बात कर रहे हैं। तो मिल्क टीथ जो है वो होते हैं कितने आपके इक्कीस जीरो दो, है ना, इक्कीस जीरो दो इक्कीस जीरो दो, ठीक है। फॉर्मूला आप लोगों को पता ही होगा, इंसिजन, केनाइन, प्रीमोलार और मोलार, ठीक है। तो जैसे कि इसमें ऐसे, ऐसे होता है कि दो इंसिजन हो गए, मतलब एक जाम है ना, हाफ टीथ को अपन काउंट करते हैं, यानी कि आपकी जो आधा बक्कल कैविटी है, जो आधी बत्तीसी है, उसको अपन काउंट करते हैं यहाँ पे, है ना।
तो जो एक क्वेश्चन और भी बन जाए यहाँ पे कि जो बच्चे हैं, बच्चों के अंदर जो कौन से टीथ हैं वो एब्सेंट होते हैं, तो आपको ध्यान में रखना है यहाँ पे कौन से, प्रीमोलार, ठीक है। प्रीमोलार जो टीथ होते हैं वो बच्चों के अंदर क्या होते हैं, एब्सेंट, लिखा हुआ है ना जीरो, ठीक है। और अगर ह्यूमन का पूछा जाए, नॉर्मल एडल्ट का अगर आपसे पूछा जाए तो उस कंडीशन में आपको ध्यान में रखना है क्या, आपका इक्कीस तेईस, ठीक है। हाँ, बच्चों के अंदर जो है वो टीथ होते हैं आपके फिफ्टी, प्रीमोलार एब्सेंट है। और अगर एडल्ट की बात कर ली जाए तो उसमें होते हैं कितने, थर्टी टू, ठीक है। इसीलिए अपन क्या बोलते हैं, बत्तीसी, है ना, कि ज़्यादा बत्तीसी दिखा रहा है, ज़्यादा बत्तीसी मत दिखा, तेरी बत्तीसी तोड़ दूंगा अभी, है ना, किसी को गुस्सा आता है अभी तोड़ दूंगा तेरी बत्तीसी, है ना। तो बत्तीसी का मतलब क्या है कि तेरे बत्तीस के बत्तीस दांत में तोड़ दूंगा, है ना। चलो आगे बढ़ो। नेक्स्ट है आपके पास पेरियापाइकल रेडियोग्राफी व्यू डिमॉन्स्ट्रेट। बताइए पेरियापाइकल रेडियोग्राफी के बारे में बात कर रहा है कि पेरियापाइकल रेडियोग्राफी आप क्यों परफॉर्म कर रहे हैं, रीजन पूछा है, इंडिकेशन पूछ रहा है ये। फर्स्ट है आपके पास कि ऑक्लूसिव पेन आप देखना चाहते हैं इसलिए, या फिर हम कह दें कि root of tooth and surrounding bone, ठीक है, कि जो एक दांत है, ठीक है, दांत कैसा होता है भाई, आती है कि किसी को स्ट्रक्चर, ऐसा ही कुछ होता है ना, हाँ ऐसा ही होता है, ठीक है। Root of tooth and surrounding bone, ठीक है, इस दांत की आपको रूट देखनी है और आसपास जो बोन्स है उनको देखना है, या फिर हम कहते हैं कि क्राउन ऑफ टूथ, ठीक है, क्राउन यानी कि ये ये वाला जो पोर्शन है, अप वाला जो पोर्शन है, ये आप देखना चाहते हैं, या फिर हम कह दें कि हमें तो सब कुछ ही देखना है, ठीक है, सारा दांत देखना है, हमें तो पूरा टीथ देखना है, इसीलिए हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, पेरियापाइकल रेडियोग्राफी को परफॉर्म कर रहे हैं, ठीक है। पेरियापाइकल रेडियोग्राफी के बारे में अगर अपन बात कर लें तो ये भी क्या है, आपकी डेंटल रेडियोग्राफी का टाइप है, ठीक है, डेंटल रेडियोग्राफी का टाइप है। और अगर डेंटल रेडियोग्राफी की अपन बात करें तो आपको पता है कि डेंटल रेडियोग्राफी को अपन ने दो पार्ट के अंदर क्या किया है, डिवाइड किया है। एक हो गया आपका एक्स्ट्रा ओरल और एक हो गया आपका इंट्रा ओरल, ठीक है। तो एक्स्ट्रा ओरल के अंदर जैसे कि अपना जो ओपीजी है वो उसके अंदर अपन काउंट कर लेते हैं, और बाकी जो छोटे मोटे जो व्यूज हैं अपने, है ना, जैसे कि आपका ऑक्लूजल हो गया, है ना, पेरियापाइकल हो गया, जैसे बाइट विंग हो गया, ठीक है। तो इन सबको अपन काउंट करते हैं किसके अंदर, आपकी इंट्रा ओरल के अंदर, किसके अंदर, इंट्रा ओरल के अंदर। तो अब आपसे ये इंट्रा ओरल के बारे में पूछ रहा है और इंट्रा ओरल में भी एक व्यू दिया है इसने, कौन सा आपका पेरियापाइकल व्यू या पेरियापाइकल रेडियोग्राफी, ठीक है। तो ये अपन परफॉर्म करते हैं किसके लिए, ये अपन परफॉर्म करते हैं आपके root of tooth and surrounding bone के लिए, ठीक है, कि किसी टूथ की जब आपको रूट्स देखनी है, उसके जो सराउंडिंग स्ट्रक्चर्स है, ठीक है, उसको अपन को देखना है, यानी कि कंप्लीट जो टूथ है वो आप देखना चाहते हैं, उसके सराउंडिंग जो स्ट्रक्चर्स हैं उनको आप देखना चाहते हैं, तो उसके लिए हम परफॉर्म करते हैं कौन सा व्यू, आपका पेरियापाइकल रेडियोग्राफी व्यू, ठीक है। उसके अलावा अगर यहाँ पे आपसे पूछ ले बाइट विंग के बारे में, ठीक है, सबसे ज्यादा पूछते हैं, देखना एक बार ये भी देख लो, चलो चलते चलते। बाइट विंग और एक है आपका यहाँ पे ऑक्लूजल, ठीक है। ऑक्लूजल की अगर आपसे बात पूछे कि ऑक्लूजल जो व्यू है ये आप किस लिए कर रहे हैं, तो ये हम करते हैं किसके लिए, टीथ का आपको क्या देखना है, डेवलपमेंट देखना है। क्या देखना है, डेवलपमेंट देखना है, ठीक है। और अगर बाइट विंग की आपसे बात कर ले कि बाइट विंग आप क्यों देख रहे हो, तो बाइट विंग हम देख रहे हैं चेंजेस के लिए, ठीक है, कि अगर किसी टूथ का डीके हो रहा है, ठीक है, या फिर कोई से और अगर उस तरह में किसी भी तरीके के चेंजेस अगर नजर आ रहे हैं तो उसके लिए हम परफॉर्म करेंगे क्या, बाइट विंग, ठीक है। कई बार यही होता है हमारे साथ में कि इसमें व्यू जो है उसका नाम दे देता है। डेंटल में तो मैक्सिमम यही होता है, अगर डेंटल रेडियोग्राफी से क्वेश्चन आ रहा है तो मैक्सिमम इन तीनों से तो जो क्वेश्चन है वो हंड्रेड परसेंट बनता ही बनता है ना। अच्छे क्वेश्चंस भी प्रिपेयर होते हैं। पूछ ले कि बाइट विंग क्यों कर रहे हो, नेम दे दिया, इंडिकेशन पूछ ले आपसे, या ऑक्लूजल दे दिया है ना, इंडिकेशन पूछ लिया, तो इन तीनों का आपको ध्यान में रखना है, है ना। अपाइकल का, पेरियापाइकल का ध्यान में रखना है, कंप्लीट टीथ आपको देखना है, रूट तक आपको देखना है ना, क्राउन टू रूट और सराउंडिंग स्ट्रक्चर्स भी। बाइट विंग में ध्यान में रखना, चेंजेस देखने हैं अगर डीके हो रहा है टीथ का। और ऑक्लूजल की बात करें तो ऑक्लूजल में ध्यान में रखना कि एक पर्टिकुलर टूथ का डेवलपमेंट आप देखना चाहते हैं तो उसके लिए आप करेंगे क्या, ऑक्लूजल परफॉर्म, ठीक है। चलो आगे बढ़ो। <clears throat> नेक्स्ट है आपके पास which of the following instrument is called cutie pie. बताइए इनमें से कौन से इंस्ट्रूमेंट को आप क्यूटी पाई कहते हैं, है ना। ये आपका वाला क्यूटी पाई नहीं है, ये दूसरा वाला क्यूटी पाई है। बताओ जी, अगर आप किसी को क्यूटी पाई कहते हो तब तो आप इजीली इसके बारे में बता पाओगे, है ना। और अगर आप किसी को क्यूटी पाई नहीं कहते हो तो फिर यहाँ पे थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाएगा आप लोगों के लिए कहना। बताइए क्यूटी पाई आप कौन से इंस्ट्रूमेंट को कह रहे हैं? यहाँ पे आयोनाइजेशन चैम्बर की हम बात कर लें, ओएसएलडी की बात कर लें, या फिर आप बोलें कि फिल्म बैच को, या फिर आप बोलें कि हम तो किसी को नहीं कहते क्यूटी पाई, हम तो कहते हैं जिसी को कहते हैं और उसी को कहेंगे, किसी और को नहीं कहेंगे। बताइए किसको कहते हैं आप क्यूटी पाई? दो भाई, किसी को तो कहते होंगे। इतना सन्नाटा है तुम्हारी जिंदगियों में, है बहुत भारी दुख है ये तो। बताओ जी बताओ, किसे कहोगे क्यूटी पाई?
देखो यहाँ पे हम क्यूटीपाई ना OSLD को कह रहे हैं, ना फिल्म बैच को कह रहे हैं और ना किसी और को कह रहे हैं ना। जैसे कि मेरे को दिख ही रहा है कि तुम्हारी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा सन्नाटा छाया हुआ है, तो नन ऑफ दैम भी यहाँ पे सही होगा एक तरीके से, ठीक है। यहाँ पे क्यूटीपाई अपन कहते हैं किसको, आयनाइजेशन चैम्बर को, ठीक है। आयनाइजेशन जो चैम्बर है उसका ये एक दूसरा नाम होता है क्या, क्यूटीपाई, ठीक है। अब अपन बात कर लें इसकी कि भाई इसको क्यूटीपाई क्यों कहा जा रहा है, तो इसका जो एक साइज़ है, ठीक है, यानी कि अपन ये कह सकते हैं कि इसका एक डिमिनेटिव साइज होता है, यानी कि ये बिल्कुल एकदम इसे छोटा सा है ना, जैसे कि एकदम पपी फेस होते हैं ना, एकदम क्यूट सा है ना, कुछ इसी तरीके का ये होता है। तो इसीलिए इसी रीज़न की वजह से हमने क्या रखा है, इसका जो नाम है वो क्या रख दिया है, क्यूटीपाई रख दिया है, ठीक है, due to its diminutive size, ठीक है। OSLD नहीं, ये तो बहुत बेकार सा लगता है OSLD तो बहुत गंदा सा लगता है तो दिखने में, है ना। आयन चैम्बर को देखना कभी, आयनाइजेशन चैम्बर को एकदम क्यूट सा दिखता है, एकदम छोटा सा, हाँ बिल्कुल। <laughs> इसीलिए अपन इसको क्या कह रहे हैं, क्यूटीपाई कह रहे हैं, ठीक है। अब आयनाइजेशन चैम्बर आपको पता ही है क्या होगा, ठीक है, यानी कि रेडिएशन को डिटेक्ट करने के लिए एक गैस फील्ड डिटेक्टर आप बोल सकते हैं यहाँ पे, गैस फील्ड रेडिएशन डिटेक्टर आप इसको कह सकते हैं, है ना, यानी कि इसी को आप बोल रहे हैं यहाँ पे क्यूटीपाई, ठीक है। ध्यान रखना भाई, अच्छा क्वेश्चन है, बहुत खोज के निकाला है। चलो भाई आगे बढ़ो। <laughs> कर ही लो एग्जाम की प्रिपरेशन, अगर इतना दुख है ना जीवन में तब तो कर ही लो एग्जाम की प्रिपरेशन, है ना, तब तो कुछ नहीं हो सकता, यही है बस एक लास्ट उपाय है आपके पास। चलो नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट है आपके पास OSLD read out by using. OSLD को रीड आउट आप करेंगे किससे? फर्स्ट है आपके पास कि लेजर लाइट से आप रीड आउट करते हैं, या फिर हम कहते हैं कि हीट का हम यूज़ कर रहे हैं, या फिर आप बोलो कि आप यहाँ पे गामा रेज का यूज़ करते हो, या फिर आप बोले कि ऑल ऑफ दैम कि आप यहाँ पे आ, सारी जो चीज़ें हैं उन सबका आप यूज़ करते हैं यहाँ पे। बताइए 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 जल्दी से। देखो OSLD की बात हो रही है यहाँ पे, है ना। प्रिंसिपल की अपन बात करें तो आपको पता है कि जैसे कि आपका जो TLD का जो प्रिंसिपल होता है सेम वही प्रिंसिपल होता है, बट एक जो डिफरेंस है वो यहाँ पे होता है क्या कि TLD के अंदर जैसे कि आपका जो रीडर है उसमें जैसे कि आपका कार्ड है एक्सपोज हो गया, अब वो रेडिएशन के लिए गया है, मतलब रीडिंग के लिए गया है, आप उसको रीड आउट करोगे तो वहाँ पे आप उसको रखते हो कहाँ पे, हीटर पे, यानी कि आप क्या देते हो वहाँ पे उसको हीट देते हो, ठीक है। लेकिन OSLD के केस में ऐसा नहीं होता है। OSLD में आप क्या करते हैं यहाँ पे, OSLD के केस में आप यहाँ पे जो ग्रीन लेजर लाइट है उसका क्या करते हैं आप यहाँ पे यूज करते हैं, ठीक है।
ग्रीन लेजर लाइट का क्या करते हैं आप यहाँ पे इसका यूज करते हैं ना। हाँ, टीएलडी के लिए हीट, और अगर ओएसएलडी पूछ ले तो ओएसएलडी के लिए आपको ध्यान में रखना है यहाँ पे ग्रीन लेजर लाइट का हम क्या करेंगे यहाँ पे यूज करेंगे। किसी तरीके की हीट का यूज नहीं होता, किसी तरीके के गामा रेज का यूज नहीं होता। अगर ओएसएलडी की जगह यहाँ पे ये लिख देता टीएलडी तो आप यहाँ पे आंसर करते क्या, हीट। ठीक है, चलो जी आगे बढ़ो। नेक्स्ट है आपके पास क्या कि which of the following item is not a basic components. Item नहीं है भाई, है ना। Which of the following is not a basic component of the film badge dosimeter. ठीक है, फिल्म बैच के बारे में पूछ रहा है कि फिल्म बैच का इनमें से कौन सा एक बेसिक कंपोनेंट नहीं है। ठीक है, नॉट. फर्स्ट है आपके पास कि चार्ज्ड इलेक्ट्रोड्स जो है वो इसका बेसिक कंपोनेंट नहीं है, या हम कह दें कि कैडमियम फिल्टर, या फिर आप बोल दो फिल्म, या फिर आप कह दो यहाँ पे क्या होल्डर। बताइए, एक क्वेश्चन पूछा था मैंने, अभी तक किसी ने आंसर नहीं दिया कि बोलस और जो फैंटम है वो क्या होते हैं, कोई आंसर नहीं आया किसी का भी अभी तक। बहुत अच्छा इजी सा क्वेश्चन है। देखो फिल्म बैच की बात हो रही है ना, और फिल्म बैच को आपको पता है यहाँ पे कि बेसिक कंपोनेंट में अपन बात करें तो इसका एक तो होल्डर हो गया, ठीक है, और एक आता है आपका यहाँ पे इसका फोटोग्राफिक फिल्म, फोटोग्राफिक फिल्म। तो होल्डर भी यहाँ पे राइट आंसर है, फिल्म की अपन बात कर लें तो ये भी राइट आंसर है, और कैडमियम फिल्टर की अपन बात कर लें तो ये एज ए कंपोनेंट अपन काउंट नहीं कर सकते, बट ये इसके अंदर प्रेजेंट है। ठीक है, तो क्योंकि कैडमियम फिल्टर आप उसके अंदर यूज कर रहे हो तो बस यहाँ पे एक ही बच जाता है आपके पास क्या, चार्ज्ड इलेक्ट्रोड के। इसमें किसी भी तरीके के जो चार्ज्ड इलेक्ट्रोड्स है वो यहाँ पे प्रेजेंट नहीं होते हैं। ठीक है, <clears throat> अब ये कैडमियम फिल्टर क्या करता है बताएगा, आ, कौन से टाइप का आ, जो रेडिएशन है उसको मेजर करेगा कैडमियम फिल्टर। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट है आपके पास which of the following personal dosimeter resemble an ordinary fountain pen externally. ठीक है, कि इनमें से कौन से टाइप का एक पर्सनल डोजीमीटर है, अगर आप उसको एक्सटर्नली देखो, अगर आप उसे बाहर से देखो तो वो आपको ऐसा लगेगा कि ये क्या है, जैसे कोई फाउंटेन पेन है। ठीक है, जैसे कि बचपन में हम लिखते थे ना फाउंटेन पेन से, उसके अंदर इंक भरते थे और फिर जैसे कि कॉपी भी ख़राब हो जाती थी उससे, अगर वो उसकी रिफिल ख़राब हो गई तो, है ना, तो इंक भी रखनी पड़ती थी बैग के अंदर। तो बताइए ऐसा क्या दिखता है आपको? फर्स्ट है आपके पास, आप बोले कि जो पॉकेट डोजीमीटर है वो आपका इस तरीके से दिखता है, या फिर आप बोले कि आपका स्मार्टफोन, ठीक है, आपका जो स्मार्टफोन है वो भी कैसे दिखता है, आपका पॉकेट डोजीमीटर के जैसे ही दिखता है, या फिर हम क्या देंगे एच टी केबल हमें ऐसी तरीके की दिखती है, या फिर आप बोले कि आपका जो ऑल ऑफ देम है वो सभी कैसे दिखते हैं, आपके एक तरीके से फाउंटेन पेन की जैसे दिखते हैं। बहुत अच्छा।
ठीक है। पॉकेट डोजीमीटर जो है अगर आप उसको एक्सटर्नली देखें, है ना, इंटरनली तो वो बिल्कुल फाउंटेन पेन जैसा नहीं है, लेकिन अगर एक्सटर्नली उसे देखा जाए तो वो आपको कैसा लगेगा, एकदम पेन के जैसे दिखेगा, ठीक है। स्मार्टफोन, एसटी केबल, ये बिल्कुल भी आपको एक पेन लाइक स्ट्रक्चर्स के अंदर फाउंटेन है, है ना। ये देखो कुछ इस तरीके से है ना कि अभी अभी हमारे एक महान हस्ती हैं यहाँ पे, उन्होंने अभी दिया है कि मैम ये दिखाओ आप, ठीक है। तो ये बिल्कुल एज इट इज़ कुछ डोजीमीटर जो है वो आपको एकदम बिल्कुल ऐसे फाउंटेन पेन के ना, ये बिल्कुल फाउंटेन पेन है ना, दिख रहा होगा आप लोगों को, है ना। और अपन इसका डायग्राम भी देख लेते हैं। यार ये बहुत महान है ना, जिन्होंने ये पेन दिया है वो इंसान बहुत ज़्यादा महान है, है ना। अगर आप उनसे मिलेंगे तो आप भी मतलब उनके ऐसे चरण स्पर्श करेंगे, उनके पैरों में गिर जाएंगे बिल्कुल, है ना। तो मिलवाएंगे आपको, बहुत जल्दी मिलवाएंगे। चलिए, अरे नहीं नहीं भाई कोई नहीं है। <laughs> चलिए तो आज के लिए इतना ही, ख़त्म करेंगे क्लास को। <laughs> तुम लोग भी कम नहीं हो, है ना। <laughs> ठीक है, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। तब तक क्लास को शेयर करना, लाइक करना, कमेंट करना, कोई इशू हो तो कमेंट करके ज़रूर बताना। चलो बाय बाय, टेक केयर।